नमस्कार दोस्तों, मैं दीपिका आप सभी का deepak gs academy में स्वागत करती हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम बिहार प्रैक्टिस सीरीज को लेकर चल रहे हैं, उसके साथ साथ हम झारखंड प्रैक्टिस के सीरीज को भी लेकर चल रहे हैं। तो आज के इस सीरीज में हम झारखंड में हुए एकमात्र अधिवेशन के अधिवेशन से जुड़े कुछ प्रश्नों को देखेंगे जो उन्नीस जो उन्नीस सौ चालीस ईस्वी में हुआ था। तो आइए बिना समय गंवाते हुए हम आज के पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तिरपनवां अधिवेशन निम्न में से किस राज्य में आयोजित किया गया था? तो इसके ऑप्शंस है, option number A Karnataka, B Jharkhand, C Orissa, D Bihar. तो इसका सही आंसर होगा बी झारखंड। हमारा दूसरा प्रश्न है, झारखंड के रामगढ़ में कब से कब तक कांग्रेस का एकमात्र अधिवेशन आयोजित किया गया था? तो इसके ऑप्शंस है पंद्रह से अठारह फरवरी उन्नीस सौ चालीस, बी में उन्नीस से बीस मार्च उन्नीस सौ चालीस, सी में बाईस से पच्चीस अप्रैल उन्नीस सौ चालीस और डी में छब्बीस से अट्ठाईस मई उन्नीस सौ चालीस। तो इसका सही आंसर होगा बी उन्नीस से बीस मार्च उन्नीस सौ चालीस। हमारा तीसरा प्रश्न है, कांग्रेस का एकमात्र अधिवेशन झारखंड के किस स्थान पर आयोजित किया गया? तो इसके ऑप्शन है, option number A Ranchi, B Hazaribagh, C Ramgarh, D Deoghar. तो इसका सही आंसर होगा सी रामगढ़। हमारा चौथा प्रश्न है, झारखंड के रामगढ़ में कांग्रेस का एकमात्र अधिवेशन का आयोजन किया गया था, वह कौन सा अधिवेशन था? तो इसका सही आंसर होगा, इसके ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए पचासवा, बी इक्यानवे, इक्यावन, सी बावना और डी तिरपन। तो इसका सही आंसर होगा डी। हमारा पांचवा प्रश्न है, झारखंड में उन्नीस सौ चालीस में आयोजित कांग्रेस के तिरपनवें अधिवेशन की अध्यक्षता अध्यक्षता किसने की? तो इसके ऑप्शंस है, option number A doctor Rajendra Prasad, B Subhash Chandra Bose, C Anugrah Narayan Singh और डी अबुल कलाम आजाद। तो इसका सही आंसर होगा डी अबुल का अबुल कलाम आज़ाद। हमारा छठवां प्रश्न है, रामगढ़ के कांग्रेस अधिवेशन में निम्न में से किस व्यक्ति ने सत्याग्रह संबंधी प्रस्ताव प्रस्तुत किया था? तो इसके ऑप्शन है option number A Abul Kalam Azad, B Mahatma Gandhi, C J B Kripalani और डी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो इसका सही आंसर होगा सी जे बी कृपलानी। हमारा सातवां नंबर प्रश्न है, 1940 ईस्वी में रामगढ़ के कांग्रेस अधिवेशन के दौरान निम्न में से किसने अखिल भारतीय समझौता विरोधी सम्मेलन का आयोजित किया था? तो इसके ऑप्शन है option number A Subhash Chandra Bose, B Jaipal Singh, C doctor Rajendra Prasad और डी एम एन रॉय। तो इसका सही आंसर होगा ए सुभाष चंद्र बोस। हमारा आठवां नंबर प्रश्न है, झारखंड के रामगढ़ में कांग्रेस के एकमात्र अधिवेशन के दौरान निम्न में से किस राष्ट्रीय संस्था का गठन किया गया? तो इसके ऑप्शंस हैं फॉरवर्ड ब्लॉक, आज़ाद हिंद फौज, इंडियन एसोसिएशन, डी में होम रूल लीग। तो इसका सही आंसर होगा ए फॉरवर्ड ब्लॉक। हमारा नौवां नंबर प्रश्न है, 1940 ईस्वी में रामगढ़ के कांग्रेस अधिवेशन के दौरान निम्न में से किस पार्टी की आधारशिला रखी गई थी? तो इसके ऑप्शन है option number A Mazdoor party, B Harijan party, C radical democratic party और डी कम्युनिस्ट पार्टी। तो इसका सही आंसर होगा सी रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी। हमारा दसवां नंबर प्रश्न है, हमारा दसवां नंबर प्रश्न है, निम्न में से किसने रामगढ़ के कांग्रेस अधिवेशन के दौरान रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की आधारशिला रखी थी? तो इसके ऑप्शन है option number A M N Roy, B Pandit Jawaharlal Nehru, C Sardar Vallabh Bhai Patel और डी महात्मा गांधी। तो इसका सही आंसर होगा ए एम एन रॉय। हमारा ग्यारहवां नंबर प्रश्न है, रामगढ़ के कांग्रेस अधिवेशन के सभा स्थल का क्या नाम रखा गया? तो इसके ऑप्शन है बिरसा नगर, मजहर नगर, गांधीनगर, नेहरू नगर। तो इसका सही आंसर होगा बी मजहर नगर। हमारा बारहवां नंबर प्रश्न है, रामगढ़ कांग्रेस अधिवेशन में सभा स्थल के द्वारा मुख्य द्वार द्वारा का नाम क्या रखा गया? तो इसके ऑप्शंस है बिरसा द्वार, सिद्धो द्वार, जयपाल सिंह द्वार और गांधी द्वार। तो इसके, इसका आंसर होगा बी, श्रीधो द्वार द्वार। हमारा तेरहवां नंबर प्रश्न है, रामगढ़ में कांग्रेस अधिवेशन से पूर्व निम्न में से किसने खादी ग्रामोद्योग का शुभारंभ किया था? तो इसके ऑप्शंस है doctor Rajendra Prasad, B Mahatma Gandhi, C Abul Kalam Azad और डी जयपाल सिंह। तो इसका सही आंसर होगा बी महात्मा गांधी। हमारा चौदहवां नंबर प्रश्न है, रामगढ़ के कांग्रेस अधिवेशन से पूर्व किस तिथि को महात्मा गांधी द्वारा रामगढ़ में खादी ग्राम उद्योग का शुभारंभ किया गया था? तो इसके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए 10 मार्च 1940, बी 12 मार्च 1940, सी 14 मार्च 1940 या डी 18 मार्च 1940। तो इसका सही आंसर होगा सी 14 मार्च 1940। हमारा पंद्रहवां नंबर प्रश्न है, वर्ष 1940 में रामगढ़ के कांग्रेस अधिवेशन से पूर्व कब कांग्रेस विषयक निर्वाचनी समिति की बैठक का आयोजन किया गया था? तो इसका सही, इसका ऑप्शंस है 12 से 14 मार्च, 14 से 16 मार्च, सी 15 से 17 मार्च और डी 17 से 19 मार्च। तो इसका सही आंसर होगा डी 17 से 19 मार्च। हमारा सोलहवां नंबर प्रश्न है, 17 से 19 मार्च 2040 को रामगढ़ में कांग्रेस विषयक निर्वाचनी समिति समिति की बैठक के प्रथम प्रथम दिन निम्न में से किसके द्वारा भारत तथा विश्व संकट पर मुख्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया? तो इसके ऑप्शन है option number A Abul Kalam Azad, B doctor Rajendra Prasad, C Subhash Chandra Bose और डी जवाहरलाल नेहरू। तो इसका सही आंसर होगा बी, इसका सही आंसर होगा बी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। हमारा सत्रहवां नंबर प्रश्न है, रामगढ़ में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा भारत एवं विश्व संकट पर मुख्य प्रस्ताव का अनुमोदन निम्न में से किसने किया? तो इसके ऑप्शंस है option number A Jawaharlal Nehru, B Subhash Chandra Bose, D C Mahatma Gandhi, D Abul Kalam Azad. तो इसका सही आंसर होगा ए जवाहरलाल नेहरू। हमारा आठ अठारहवां नंबर प्रश्न है, 1940 ईस्वी में रामगढ़ के कांग्रेस अधिवेशन में स्वागत समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसके ऑप्शन है डॉ ए में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, बी में श्री कृष्ण सिंह, सी में डॉक्टर सैयद महमूद और डी में अनुग्रह नारायण सिंह। तो इसका सही आंसर होगा ए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। हमारा उन्नीसवां नंबर प्रश्न है, 1940 ईस्वी में रामगढ़ के कांग्रेस अधिवेशन में स्वागत समिति के उपाध्यक्ष कौन थे? तो इसका ऑप्शन है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, B Shri Krishna Singh, C doctor Syed Mahmood या फिर डी बी और सी दोनों। तो इसका सही आंसर होगा डी, यानी कि श्री कृष्ण सिंह और डॉक्टर सैयद महमूद दोनों थे। हमारा बीसवां नंबर प्रश्न है और आज के प्रैक्टिस का आखिरी प्रश्न है हमारा, 1940 ईस्वी में रामगढ़ के कांग्रेस अधिवेशन में स्वागत समिति के महासचिव कौन थे? तो इसके ऑप्शन है option number A doctor Rajendra Prasad, B Shri Krishna Singh, C doctor Syed Mahmood और डी अनुग्रह नारायण सिंह। तो हमारा बीसवां नंबर प्रश्न का सही आंसर होगा डी अनुग्रह नारायण सिंह। आशा करती हूँ कि आप सभी को झारखंड के इस प्रैक्टिस सेट में अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।